नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। Welcome back to my channel study with Neha ma'am. चलो बच्चों, आज हम शुरू करते हैं रुचिरा सेकंड के प्रथम पाठ सुभाषितानी। ये class 7 की बुक है। आज मैं इसका आपको फर्स्ट चैप्टर कराऊंगी। फर्स्ट चैप्टर कराने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो आपके फ़ोन में आ जाए। अब देखो, मैं इस चैप्टर का अर्थ, इस बुक का अर्थ आपको बहुत ही सरल तरीके से कराऊंगी। बस आपको सारे वीडियोस लगातार देखनी है। सुभाषितानी, सुभाषितानी का मतलब होता है मधुर वचन। पृथिव्यां त्रीणि रत्नानि जलम् अन्नं सुभाषितं मूढैः पाषाणखण्डेषु रत्नसंज्ञा विधीयते। देखो, पृथ्वी पर, पृथिव्याम पृथ्वी पर, त्रीणि तीन, रत्नानि रत्न हैं, पृथ्वी पर तीन रत्न हैं। जलम अन्नम, ये दो शब्द हैं, जलम अन्नम सुभाषितम, जल अन्न और मधुर वचन। मूढ़ै पाषाण खंडेशु, मूर्खों के द्वारा, पाषाण खंडेशु कुछ पत्थर के टुकड़ों को रत्न संज्ञा विधीयते, रत्नों की संज्ञा दी गई है। पृथ्वी पर तीन रत्न हैं, जल, अन्न और मधुर वचन। कुछ मूर्खों के द्वारा पत्थर के टुकड़ों को रत्नों की संज्ञा दी गई है। सत्येन धार्यते पृथ्वी सत्येन तपते रवि सत्येन वाति वायुश्च सर्वं सत्ये प्रतिष्ठितम्। इसमें बताया गया है कि सत्य के द्वारा पृथ्वी धारण करती है और सत्य से ही सूर्य तपता है। सत्येन वाति वायुश्च है, और सत्य, च का मतलब होता है और, और सत्य से ही वायु बहती है, वायु वाति बहती है। सर्वम सत्य प्रतिष्ठितम, सभी वस्तुएं सत्य में ही निहित होती हैं या स्थित होती हैं। सत्य से पृथ्वी धारण करती है और सत्य से ही रवि तपता है, रवि यानी सूर्य तपता है। सत्य से ही वायु बहती है। सभी वस्तुएं, सभी चीजें सत्य में ही निहित हैं, सभी वस्तुएं सत्य में ही समाहित हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट श्लोक की तरफ।
दान तपसी शौर्य च विज्ञाने विनये नये, विस्मयो नहीं कर्तव्यो बहुरत्ना वसुंधरा। देखो, दाने तपसी शौर्य च विज्ञाने विनये नये, कि दान में, तप में, शौर्य में, विज्ञान में, विनम्रता में और नीति में आश्चर्य न ही, निश्चित रूप से ही का मतलब निश्चित रूप से आश्चर्य नहीं करना चाहिए। बहुरत्ना वसुंधरा, पृथ्वी पर ऐसे बहुत से रत्न हैं। दान में, तप में, शौर्य में, विज्ञान में और विनम्रता में, नीति में कोई भी आश्चर्य, विस्मयो आश्चर्य नहीं करना चाहिए। पृथ्वी पर ऐसे अनेक रत्न समाहित हैं। सद्वीरेव सह आसीत सद्वी कुर्वीत संगतिम, सद्वीर्विवादं मैत्री च ने सद्वी किंचिदाचरेत। देखो, इसमें सत्संगति के बारे में बताया गया है कि सज्जनों के साथ ही सह आसीत, ये दो शब्द हैं और ये भी सद्वी प्लस एव, सज्जनों के सह साथ ही उठना बैठना चाहिए। सद्वी कुर्वीत संगतिम, और सज्जनों के साथ ही कुर्वीत करनी चाहिए संगति। सज्जनों के साथ ही, अच्छे लोगों के साथ ही उठना बैठना चाहिए और सज्जनों के साथ ही संगति करनी चाहिए। सद्वीर विवादम मैत्री, और सज्जनों के साथ ही विवादम, सज्जनों के साथ ही वाद विवाद या वार्तालाप करनी चाहिए। मैत्री भी सज्जनों के साथ ही करनी चाहिए। ने असद्भी, ये दो शब्द हैं, न असद्भी, जो दुर्जन हैं, जो सज्जन नहीं हैं, किंचिताचरेत, उनके साथ कैसा भी व्यवहार नहीं करना चाहिए। अच्छे लोगों के साथ, सज्जन लोगों के साथ ही उठना बैठना चाहिए, सज्जनों के साथ ही संगति करनी चाहिए और सज्जनों के साथ ही वाद विवाद या वार्तालाप करनी चाहिए। दो दुर्जन होते हैं उनके साथ कोई भी व्यवहार नहीं रखना चाहिए, कैसा भी व्यवहार नहीं करना चाहिए। अब हम चलते हैं अपने पांचवें श्लोक की तरफ। धन्य धान्य प्रयोगेषु विद्यायाः संग्रहेषु च आहारे व्यवहारे च त्यक्त लज्जः सुखी भवेत्। देखो बच्चों, इसमें बताया गया है कि धन धान्य के प्रयोग में, धन और धान्य प्रयोगेषु, इसमें है आपकी सप्तमी विभक्ति, प्रयोग में, और विद्यायाः संग्रहेषु च, और विद्या के संग्रह में।
धन धान्य के प्रयोग में और विद्या के संग्रह में, आहारे व्यवहारे च, और आहार में और व्यवहार में, अच्छा खाने में और अच्छा व्यवहार करने में। त्यक्त लज्ज है, त्यक्त मतलब त्यागना, लज्जा मतलब संकोच या शर्म। सुखी भवेत, वही सुखी होते हैं जो धन धान्य के प्रयोग में और विद्या के संग्रह में, आज आहार में और व्यवहार में कोई भी लज्जा नहीं करते हैं, संकोच नहीं करते हैं या संकोच को त्याग देते हैं। सुखी भवेत, वही लोग सुखी होते हैं। क्षमा वशीकृति लोके क्षमया किं न साध्यते, शांति खड़क करे यस्यः किं करिष्यति दुर्जनः। अब देखो, इसमें बताया गया है कि क्षमा वशीकृति लोके, इस लोक में क्षमा सबसे बड़ा वशीकरण है। क्षमा से लोग क्या कुछ नहीं कर सकते हैं। क्षमा का मतलब होता है जैसे हम किसी को माफ़ कर देते हैं, वो वाली क्षमा है ये। आप किसी का नाम मत समझ लेना, ये क्षमा है। कृति लोके, इस लोक में क्षमा सबसे बड़ा वशीकरण है। क्षमया किम ने साध्यसे, क्षमा से किम क्या न साध्यते, क्या नहीं साधा जा सकता। शांति खड़क करे, शांति की रूपी तलवार, खड़क यानी तलवार, करे यानी हाथ, शांति रूपी तलवार जिसके हाथ में हो, यस्य उसका किम करिष्यति दुर्जन, क्या कर सकता है दुर्जन या उसके शत्रु उसका क्या कर सकते हैं। इस संसार में क्षमा सबसे बड़ा वशीकरण है। क्षमा से ही सब कुछ साधा जा सकता है। क्षमा से क्या नहीं साधा जा सकता है, सब कुछ साधा जा सकता है क्षमा से। इस संसार में शांति रूपी तलवार जिसके हाथ में है उसका कोई भी दुर्जन कुछ नहीं कर सकता। इसलिए आपसे अगर कोई कुछ कह दे तो आपको क्रोधित नहीं होना है, आप भी बस उसको ऐसे ही क्षमा कर देना, माफ़ कर दिया करो। माफ़ करने से कोई छोटा या बड़ा नहीं होता है। तो ये थे आपके प्रथम पाठ के छह श्लोक हैं। मैंने आपको इनका बहुत ही अच्छे से अर्थ करा दिया है, हिंदी अनुवाद कराया है। आप बस एक दो बार इनका रिवीजन किया करो, ठीक है। एक दो बार रिवीजन करोगे आपको ये बहुत ही अच्छे से याद हो जाएंगे। और देखो बच्चों, यहाँ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आप रेगुलर पढ़ा करो। ये नहीं कि एक दिन दो घंटे पढ़ लिए, एक दिन फिर एक घंटे भी नहीं पढ़े, फिर अगले दिन दो तीन घंटे पढ़ लिए, फिर दो तीन दिन आपने किताब खोल कर भी नहीं देखी। नहीं, चाहे दस मिनट पढ़ो, चाहे पंद्रह मिनट, चाहे आधे घंटे, चाहे एक घंटे, जितनी आपकी कैपेसिटी हो उस हिसाब से पढ़ना, पर पढ़ना रेगुलर। जो सफल व्यक्ति होते हैं, जो इंटेलिजेंट व्यक्ति होते हैं, जो अपने जीवन में सफलता पा चुके हैं, उनकी बस एक ही पहचान है कि वो रेगुलर जो भी सीखते हैं, जो भी करते हैं, जो भी पढ़ाई करते हैं, जो कुछ भी करते हैं, वो रेगुलरिटी ही करते हैं। वो ऐसे नहीं करते कि आज कर दिया कल नहीं करेंगे, आज मन नहीं है, नहीं, वो रेगुलरिटी बना कर रखते हैं। तो आपको भी इसी प्रकार से रेगुलर पढ़ना है। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो, मेरे विचार भी आपके अच्छे लगे हों, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अच्छे अच्छे कमेंट कीजिए। अब नेक्स्ट चैप्टर हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।